120 साल से क्यों बंद है konark mandir ka rahasyamay दरवाजा? साल 1903 यही वो साल है जब उड़ीसा के konark सूर्य मंदिर को अचानक रेत और बालू से पूरी तरह से ढककर बंद कर दिया गया। अब इस घटना को तकरीबन 120 साल बीत चुके हैं, लेकिन आज तक भारत सरकार ने इस रहस्यमयी दरवाजे को नहीं खोला। जब आप konark मंदिर में जाएंगे तो आपको मंदिर का मुख्य दरवाजा बंद नजर आएगा। आप मंदिर के आसपास वाले इलाके में तो घूम सकते हैं, लेकिन इस मंदिर का रहस्य इसके बीचों बीच बने मुख्य दरवाजे के अंदर मौजूद है, जिसे आज तक बंद करके रखा गया है। इसके अलावा भी मंदिर के कई सारे रहस्य हैं, जैसा कि यह मंदिर अधूरा है। इतना ही नहीं, यह मंदिर शापित है जो सैकड़ों सालों तक रेत में दफन था। इस मंदिर को बनवाने वाले कारीगर ने आत्महत्या कर ली थी और रात के वक्त इस मंदिर से नाच गाने की आवाज आती है। इतना ही नहीं, इस मंदिर से जुड़े ऐसे बहुत से रहस्य हैं जिसे भारत सरकार सबसे छुपाती है। konark सूर्य मंदिर, जैसा कि नाम से ही आप समझ सकते हैं कि यह मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है। इस मंदिर की भव्यता के कारण ही देश के सबसे बड़े 10 मंदिरों में से गिना जाता है। उड़ीसा राज्य के पुरी शहर से लगभग 23 मील दूर konark सूर्य मंदिर मौजूद है। इस मंदिर की रचना इस प्रकार से करी गई है जैसे एक रथ में 12 विशाल पहिए लगाए गए हों और इस रथ को 7 ताकतवर और विशाल गाय घोड़े खींच रहे हों। इस रथ पर सूर्य देव को विराजमान दिखाया गया है। इस मंदिर से आप सीधे सूर्य भगवान के दर्शन कर सकते हैं। मंदिर के शिखर से होते हुए आप ढलते हुए सूरज को देख सकते हैं। जब सूर्य निकलता है तो मंदिर से यह नजारा किसी जन्नत से कम नहीं लगता। ऐसा प्रतीत होता है जैसे सूरज से निकली लालिमा ने पूरे मंदिर में लाल नारंगी रंग बिखेर दिया हो। वहीं मंदिर के आधार को सुंदरता प्रदान करने के लिए 12 चक्र साल के 12 महीनों को परिभाषित करते हैं और हर चक्र दिन के 8 पहर को दर्शाता है। ये मंदिर दो भागों में विभाजित है, जिसमें से पहला भाग नाट्य मंदिर में सूर्य की एक किरणें पहुंचती थीं, जो कांच की तरह मंदिर की प्रतिमा पर चमकती थीं। मंदिर की कलाकृति भी ऐसी कि किसी को भी मोहित कर ले, जहां हाथी शेर से दबा हुआ है जो कि पैसे और घमंड का घोतक है और ज्ञानवर्धक भी है। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि श्री कृष्ण के पुत्र सांब को श्राप से कोढ़ रोग हो गया था। उन्हें ऋषि कटक ने श्राप से मुक्त होने के लिए भगवान सूर्य की पूजा करने की सलाह दी थी। सांब ने मित्रवन में konark में 12 सालों तक तपस्या करी और सूर्य देव को प्रसन्न किया। सूर्य देव सभी रोगों के नाशक थे और उन्होंने सांब के भी रोग का अंत कर दिया। सांब ने सूर्य भगवान का एक मंदिर निर्माण करने का निश्चय किया। अपने रोग ठीक हो जाने के बाद चंद्रभागा नदी में स्नान करते हुए उन्हें सूर्य की मूर्ति मिली। यह मूर्ति सूर्यदेव के शरीर के ही भाग से भगवान विश्वकर्मा ने बनाई थी। सांब ने मित्र वन में एक मंदिर में इस मूर्ति को स्थापित किया और तब से यह स्थान पवित्र माना जाने लगा। konark के बारे में यह भी कहा जाता है कि यहाँ आज भी नृत्य करने वाली महिलाओं की आत्माएं आती हैं। तभी तो जब आप इस मंदिर में रात के समय जाएंगे तो आपको यहाँ पायलों और घुंघरू की झनकार सुनाई देगी। ये उन्हीं के पायल की झनकार है जो कभी राजा के दरबार में नृत्य किया करती थीं। अगर आप मंदिर को ध्यान से देखेंगे तो इसका निर्माण एक सैंडविच के तौर पर किया गया है, जिसके बीच में लोहे की प्लेट थी जिस पर मंदिर के पिलर रुके हुए हैं। ऐसा कहा जाता है कि मंदिर के ऊपर एक 52 टन का चुंबक रखा हुआ था जो कि इन खंभों को संतुलित करता था और इसी के चलते भगवान सूर्य की प्रतिमा मंदिर में जो मौजूद थी वो हवा में तैरती रहती थी, जिसे देखकर हर कोई हैरत में पड़ जाता था क्योंकि इस तरह की मूर्ति उन्हें कहीं भी दिखाई नहीं देती थी। ये लोगों के लिए बहुत ही adbhut और चमत्कारिक नजारा था। लेकिन यहाँ के लोगों का कहना है कि उस चुंबक को विदेशी आक्रमणकारियों ने तोड़ दिया। हालांकि कहा तो ये भी जाता है कि मंदिर के ऊपर रक्षित चुंबक के चलते समुद्र से गुजरने वाले नाव जो कि लोहे की बनी होती थी, इस चुंबकीय क्षेत्र की वजह से क्षतिग्रस्त हो जाती थी, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड के कारण उन्हें काफी नुकसान होता था। और यही वजह थी कि अपनी नाव को बचाने के लिए नाविक इस पत्थर को निकाल कर ले गए। ये पत्थर एक केंद्र शिला का कार्य कर रहा था जिससे मंदिर के दीवारों के सभी पत्थर बैलेंस में थे, लेकिन इसके हटने के कारण मंदिर के दीवारों का संतुलन खो गया और परिणाम स्वरूप वो गिर पड़ी। हालांकि इस घटना का कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं मिलता और न ही ऐसे किसी चुंबकीय केंद्र वाले पत्थर के अस्तित्व के बारे में कुछ लिखा या कहा गया है। दोस्तों, बात साल 1568 की है जब उड़ीसा में मुस्लिमों का आतंक नियंत्रण में हो चुका था, लेकिन इसके बावजूद हिंदू मंदिरों को तोड़ने के प्रयास होते रहते थे। इसी समय पुरी के जगन्नाथ मंदिर के पंडितों ने भगवान जगन्नाथ की मूर्ति को हटाकर किसी गुप्त स्थान पर छुपा दिया था और इसी प्रकार konark के सूर्य मंदिर के पंडितों ने प्रधान देवता की मूर्ति को हटाकर सालों तक रेत में दबाकर छिपाए रखा। बाद में जब ये मूर्ति पुरी भेजी गई तो वहां पर जगन्नाथ मंदिर के प्रांगण में स्थित इंद्र के मंदिर में रख दी गई। कई लोगों का मानना है कि यहाँ की पूजा मूर्तियां अभी भी खोजी जानी बाकी हैं, लेकिन कई लोग ये भी कहते हैं कि सूर्य देव की मूर्ति जो नई दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी है वही konark की प्रधान पूज्य मूर्ति है और मंदिर से मूर्ति हटने के बाद इस मंदिर में सूर्य वंदना बंद हो गई, जिस वजह से konark में तीर्थ यात्रियों का आना जाना बंद हो गया। एक वक्त था जब यहाँ हर वक्त हलचल मची रहती थी, लेकिन जैसे ही यहाँ पर सूर्य वंदना बंद हुई ये जगह पूरी तरह से वीरान हो गई और कई सालों तक रेत और जंगलों में ढकी रही। फिर बाद में जब इस मंदिर को खोजा गया तो इस मंदिर के कई हिस्से बहुत ही बुरी हालत में पाए गए। फिर बाद में ऐसा कहा जाता है कि कई आक्रमणकारियों और प्राकृतिक आपदाओं के कारण जब मंदिर खराब होने लगा तो साल 1901 में उस वक्त के गवर्नर जॉन वुडवर ने इस मंदिर के प्रधान मंडप के चारों दरवाजों पर दीवार उठा दी और इसे पूरी तरीके से रेत से भर दिया ताकि ये सलामत रहे और इस पर किसी भी प्राकृतिक आपदा का प्रभाव ना पड़े। इस काम में तकरीबन 3 साल लगे और 1903 में यह मंदिर पूरी तरीके से पैक हो गया। यहाँ जाने वालों को यह बिल्कुल भी पता नहीं होता कि मंदिर का अहम हिस्सा जो कि जगमोहन मंडप है वो अभी तक बंद है। हालांकि बाद में इस मंदिर के हिस्सों पर शोध शुरू हुआ। कई बार लोगों के दर्शन के लिए मंदिर के मुख्य दरवाजों को खोलने की बात कही गई थी, लेकिन 120 साल बीतने के बावजूद आज भी ये आलम है कि इस मंदिर के दरवाजे बंद हैं। आप इंटरनेट और आर्टिकल के माध्यम से ये पढ़ सकते हैं कि ना जाने कितनी बार ही इस मंदिर के मुख्य दरवाजे को खोलने का जिक्र हुआ, लेकिन बार बार अंत में यह निर्णय बदल दिया गया।
ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या सच में मंदिर को प्राकृतिक आपदा के बचाव के कारण ही बंद किया गया था या फिर इसके पीछे कोई और वजह थी? दोस्तों, इन सवालों से तभी पर्दा उठेगा जब यह दरवाजा खुलेगा और यह शुभ कार्य कब होगा और किस तरह होगा ये भगवान सूर्य ही जानते हैं। बाकी आपका इस अनोखे मंदिर के बारे में क्या ख्याल है यह हम जरूर जानना चाहेंगे, इसलिए अपनी राय कमेंट में फटाफट लिख के भेजिए और इस तरह की हैरत अंगेज और रोमांचक वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।